नवस्कार दोस्तों सब्सक्राइब करें बाते साहिती की चैनल को और प्रेस करें इस आइकन को ताकि आप देख सकते हैं हमारी वीडियोस सबसे पहले आज का पाठ सुबद्रा लेखी का महादेवी वर्मा कक्षा बारे हिंदी सहिती की दुटियो पुष्तक मन्दा की में विधा संस्मारण लेखी का परिचे महादेवी वर्मा का जन्म 26 मार्च 1907 को हुआ हैं दिवहाउसान 11 सितंबर 1987 को हुआ महादेवी की मूल पहचान एक छ गद्य सहित्य भी लोकप्यता की बुलंदियां चुकता है अपने विरह वेदना की गीतों के कारण महादेवी आधुनिक मीरा की रुप में जानी जाती है गद्य के शेत्र में संस्मरण और रेखा शेत्र लिखने में इन्हें लोकप्यता मिली इन्होंने अपने संस्मरणो पात्रों में अपने आसपास के सधरन से पात्रों को भी अमर बनाकर अपनी मम्ता का परिशे दिया है। प्यार, रस्मी, नीर्जा, सांधी गीत, दीपशिखा, सब्त पढ़ना, रिथम आयाम, अगनी रेखा आदि। गद्य में सब्रिथम रेखा चित्र, अतीत के चल चित्र और स्मृति के रेखाएं आदि। संस्मरणों में पत के साथी, मेरा परिवार, संस्मरण, निवंदों में स्रिंखला की कडियां, वेचनात्मक गद्य, साहितिकार की आस्था, चता अन्य निवंद संकल्पिता आदि। ललित निवंदों में क्षणदा, कहानियों में गिल्लो, और उनके चुने हुए भाषनों का संकलन, संभासन के अंतरगर। महादेवी को साहिते सिजन के लिए गयान प्रिट यहां पत्म भोशन जैसे प्रतिष्टित कुरस्तारों से नवाजा गया है। प्रस्तुत संस्मरण में महादेवी पर्मा ने प्रसिद्ध कवीत्री और अपनी बाल सक्षी सुवद्रा कुमारी चोहान के संदर्व में अपने बच्पन से लेकर मृत्यू परियंत स्मृतियों को प्रस्तुत किया है। इन स्मिर्तियों में सुबद्रा कुमारी चोहान के परिवारिक जीवन से लेकर साहितिक जीवन के सभी पक्षों को उभारा है पाठ में सुबद्रा जी के एविस्पर्णी योगदान का पक्ष भी विसेश रूप से उभरा है मूल पाठ हमारे शेशव का लिन अतीत और प्रत्यक्ष वर्तमान के बीच में समय प्रवाह का पाठ जोण जो चोड़ा होता जाता है क्योंकि हमारी स्मिर्ति में अंजाने ही एक परिवर्तन लक्षित होने लगता है शेशव की चित्रसाला के जिन चित्रों से हमारा रागात्मक संबंद गहरा होता है उनकी रेखाएं और रंग इतने स्पष्ट और चटकी ले होते चलते हैं कि हम वार्धव्वे की दुंदली आखों से भी उने प्रत्यक्ष देखते रह सकते हैं पर जिन से ऐसा संबंद नहीं होता है वे फीके होते होते इस प्रकार स्मृति से धुल जाते हैं कि दूजरों के स्मरण दिलाने पर भी उनका स्मरण कठिन हो जाता है मेरे लतीत की चित्र साला में महिन सुबद्रा से मेरे सख्य का चित्र पहली कौटी में रखा जा सकता है क्यों पितने वर्सों के उप्रांत भी उसकी सब रंग रे खाया हैं अपनी सिज подготовता में सपष्ट हैं एक सात्वी कक्षा की विद्यार्थिनी एक पांच्वी कक्षा की विद्यार्थिनी से प्रश्ण करती है क्या तुम कविता लिखती हो दूसरी ने सिर हिला कर ऐसी है स्विकृति दी जिसमें हाँ और नहीं तरल होकर एक हो गए थे प्रश्ण करने वाली ने इस स्विकृति ऐ लटकियां तो कहती हैं कि तुम गणित की कौपी तक में कविता लिखती हो जिखाओ अपनी कौपी और उत्तर की पतिक्षा में समय न सुना कर वह कविता लिखने की अपराधिनी को हाथ पकड़ कर खींशती हुई उसके कमरे में डेस्ट के पास ले गई नित्य व्यभार में आने वाली गणित की कौपी को छिपाना संभव नहीं था अतै उसके साथ अंकों के बीस में अनदिकार सिकुड़ कर बैठी हुई तुकबंदियां अनायास पकड़ में आ गई इतना दंड़ ही परियाब्त था पर इससे संतुष्ट न होकर अपराध की अनवेशिका ने एक खात में चित्र विचित्र कौपी थामी और दूसरे में अभियुकता की उंगलियां कसकर पकड़ी और वह हर कमरे में जा जाकर इस अपराध की सारवजनिक जोशना करने लगी उस यूग में कविता रचना अपराधों की सूची में थी कोई तुक जोड़ता है या सुनकर ह की सुनने वाले के मुख की रेखाएं इस पकार वक्रकुंचित हो जाती थी मानों उन्हे कोई कटू तिक्त पे पीना पड़ा हो ऐसी स्थिति में गणित जैसे गंभीर मैत कुण विशे के लिए निश्चित प्रिष्टों पर तुक जोड़ना अएक्षम में अपराध था इससे बढ़कर कागश का दुरूपयोग और विशे का निरादर और हो ही कह सकता था फिर जिस विद्यार्थी की बुद्धी अंकों के बीहडवन में पगपग उलस्ती है उससे तो गुरू यही आशा रखता है कि वह हर सांस को अंक जोडने गटाने की क्रिया बना रहा यह दिवैसारी धर्ती को कागश बनाकर प्रश्णों को हल करने के प्रयाश से नहीं भर सकता तो उसे कम से कम सौपचास प्रश्ट सही ना सही तो गलत प्रश्ण उतरों से भर लेना चाहिए तब उसकी भांत बुद्धी को प्रकृती दत्त मानकर उसे क्षमा दान का पात् पर जो तुकबंदी जैसे कारे से उद्धी की धार गोठिल कर रहा है वह तो पूरी शक्ति से दुर्बल होने की मुर्ता करता है अटा उसके लिए नसाहानुभूती का प्रश्ण उठता है नक्षमा का मैंने होट भीज कर नरोने का जो निश्चे किया वह नट उटा तो न तूटा अंत में मुझे शक्ति प्रिक्षा में उत्तिर्ण देख सुबदराजी ने उत्फुल भाव से कहा अच्छा तो लिखती हो पला सवाल हल करने में एक दो तीन जोड लेना कोई बड़ा काम है मेरी चोट अभी दुक रही थी परन्तों उनकी साहनुभूती और आत्म सुबदरा का चितर बनाना कुछ सहज नहीं है क्योंकि चितर की साधान जान पढ़ने वाली प्रित्य ग्रेका के लिए उनकी भावना की दीपती संचारी ने दीप शिखेव बनकर उसे ऐसाधान कर देती है एक एक करके देखने से कुछ भी विशेश नहीं कहा जाएगा पर कि हम बीर गीतों की कवीत्री में कलपना करते हैं कुछ गोल मुख चोडा माथा सरल ब्रिकुटियां बड़ी और भावसनात आंखें छोटी सुडोल नासिका नसी को जमा कर गड़े हुए से होट और दृता सूचक छुड़ी सब कुछ मिलाकर एक अत्यंत निश्यल कोमल मिलता था जब उनके और उनके निश्यत लक्ष के भीतर में कोई बाधा आ उपस्तित होती थी मैंने हसना सीखा है मैं नहीं जानती रोना कहने वाली की हसी निश्य ही ऐसा धारन थी माता की गोद में दूद पीता बालक जब अचानक हस पड़ता है तब उसकी दूद से दु नहीं थी क्योंकि दूसरे भी उनके सामने बात करने से अधिक हसने को महत्वत देने लगते थे वे अपने बच्पन की अगटना सुनाती थी कृष्ण और गोपियों का था सुनकर एक दिन बाली का सुबतरा ने इस्चे किया क्योंकि गोपी बनकर गॉलों के साथ कृष्ण की और लोट गए और गोपी बनने की साथ वाली बाली का कृष्ण को खोजती ही रह गई उसके पैरों में कांटे चुप गए कटिली जाडियों में कप्टे उलजकर फट गए प्यास से कंठ सूक गया और पसीने पर धूल की पर्त जम गई पर वैद्वन वाली बाली का अपने निश्चित लक्षपत पर अडिग रहना और सब कुछ हंस्ते हंस्ते सेहना उनका स्वभाव जात गुन था। क्रास्थवेट गल्स कोलेज में जब वे आठवी कक्षा की विद्यार थी नहीं थी तभी उनका विवा हुआ और उन्होंने पति ग्रह के लिए पर है उसे देने का ने पति को उकास है न लेने का उन्हें वस्तुत है जिस विवाह में मंगल कंकन ही रन कंकन बन गया उसकी ग्रहस्ती भी कारगार में ही बसाई जा सकती थी और उन्होंने बसाई भी वहीं पर इस साधना की मर्म व्यथा को वही नारी जान सकती है जिसने अपनी देहली पर खड़े होकर भीतर मंगल चौक पर रखे मंगल कलश उलसी चौरे पर जलते हुए घी के दीपक और हर कोने से स्नेह भरी बाह पहलाए हुए अपने घर पर दिश्ट डाली हो और फिर बाहर के अंधकार आधी और तूफान को तौला हो और तब घर की अधुर आहवान की ओर से पीट फेर कर अंधेरे रास्ते पर काटों से उलस्ती चल पड़ी हो उन्होंने हस्ते हस्ते ही बताया था कि जेल जाते समय उन्हें इतनी अधिक फूल मालाय मिल जाती थी कि वे उन्हीं कत्रकिया बना लेती थी और लेट कर खुश्पसईया के सु मांगने का अधिकार मांग लिया था महादेवी यह ऐसे ही होंसियार हैं मांगती तो वचनभंग का दोश वेरे सर पड़ता नहीं मांगा तो इनके एंकार को ठेश लगती है घर और कारगार के बीच में जीवन का जोत्रम विवाह के साथ आरंभ हुआ था वह अंत तक चलता ही रहा छोटे बच्चों को जेल के भीतर और बड़ों को बाहर रखकर वे अपने मन को कैसे सिंग्यत रख पाती थी यह सोचकर विसमय होता है कारगार में जो संपन परिवारों की सत्यागरही माताएं थी उनके बच्चों के लिए बाहर से नजाने कितना मेवा मिस्चान आ फिला केदियों से थोड़ी सी अरहर की डाल ली और उसे तवे पर भून कर बालिका को खिलाया गराने पर भी उनकी दस्या द्रोनाचारे जैसी हो जाती थी जने दूद के लिए मचलते हुए बालक अस्वत थामा को चावल के खोल से सफेद पानी दे कर बहलाना पड़ता थ घर से बाहर बैटकर वे कोमल और ओजबरे चंद लिखने वाले हातों से गोबर के कंडेत पाथती थी गर के फीतर तनमयता से आंगन लीपती थी बरतन मांसती थी आंगन लीपने की कला में मेरा भी कुछ प्रवेश था अत्या प्राया हम दोनों प्रतियोगिता के लिए आं में स्विकार करती हूँ कि ऐसे कारे में एकांत तनमयता केवल उसी गृहिनी में संभव है जो अपने घर की धरती को समस्त हि тебе से चाहती हो और सुवध्राजी ऐसी ही गृहिनी थी उस छोटे से अद्बனे घर की छोटी सी सीमा में उन्होंने क्या नहीं संग्रहित किया साथ सज्जा महाविराट दृष्षे के छोटे चितर के समान उपस्तित थी अपने इस आकार में छोटे सामराज्य को उन्होंने अपनी ममता के जार्दू से इतना विशाल बना रखा था कि उसके द्वार पर ना कोई अनाहूत रहा और ना इन्रास लोटा जिन संगर्सों के बीच से उन्हें मार्ग बनाना पड़ा वे किसी भी व्यक्ति को अनुदार और कटू बनाने में समर्थ थे और सुवद्रा के बीतर बैठी सुजन सीला नारी जानती थी कि काटो का स्थान जब चर्णों के नीचे रहता है तब ही वे तूटकर दूसरों को बेदने की शक्तिक होते हैं परिक्षाएं जब मनुष्य के मान सिक्स्वास्ते को क्षत विक्षत कर डालती हैं तब उनमें उत्तीन होने न होने का कोई मुल्य नहीं रह जाता नारे के रिदय में जो गंभीर ममता सजल वीर भाव उत्पन होता है वह पुरुष के उग्र सौरे से अधिक उदात और दि कल्यानी शिष्टी की रक्षा के लिए ही रुद्र बनती हैं अतै उसकी वीरता के समकक्ष रखने योग्यत प्रेणाय संसार के कोश में कम हैं मात्री शक्ती का दिव्य रक्षक उद्धारक रूप होने के कारण ही विमाकृती चंडी वद्सला अमबा भी हैं जो इनसात्मक पाश्विक शक्तियों को चरणों के नीचे दबाकर अपनी शिष्टी के मंगल के साधना करती हैं सुभद्रा में जो महिमा महिमा थी उसकी वीरता का उच्स भी बाचसल्य ही कहा जा सकता है ना उनका जीवन किसी ख्षनिक उत्तेजना से संचालित हुआ ना उनकी होजवरी ख्षनिक उत्तेजना का दान नहीं मानी जा सकती इसी से जहां दूसरों को यात्रा का अंत दिखाई दिया वहीं उन्हें नई मंजिल का बोध हुआ धक्तर बैटने वाला अपने ना चलने की सफाई खोशते खोशते लक्षे पालेने की कलपना कर सकता है पर चलने वाले को जीवन के प्रतिममता भरा विश्वास ही उनके कावे का प्राण है सुखवरे सुनहले बादल रहते हैं मुझको घेरे विश्वास प्रेम साहस हैं जीवन के साथ ही मेरे मधुमक्षिगा जैसे कमल से लेकर भटकटईया तक और असाल से लेकर आग तक सब मधुर्तिक्त एक मधु बना कर लोटाती है बहुत कुछ वैसा ही आदान संपरदान सुबद्राजी का था सभी कोमल कठिन सही ए सही अनववों का परिपाक दूसरों के लिए एक ही होता था इसका यहतात परे नहीं है कि उनमें विवेचन की तीक्षन दिश्टी का अभाव था उनकी कहानिया प्रमानित करती हैं कि उन्होंने जीवन और समाज की अनेक समश्यावों पर विचार किया और कभी अपने निशकर्ष के साथ और कभी दूसरों के निशकर्ष के लिए उन्हें बड़े चामतकारिक डंग से उपस्तित किया। जब स्टी का व्यक्तित्व उसके पती से स्वत अलग रहता है जब समाज और परिवार की सत्ता के विरुद्ध कुछ कहना अधर्म माना जाता था तब वे कहती है समाज और परिवार व्यक्ति को बंधन में बांध कर रखते हैं ये बंधन देश का लानुसार बदलते रहते हैं और उन्हें बदलते रहना चाहिए वरना एस अंतोश है तथा क्रांती है परंपरा का पालन ही जब स्त्री का परंकर तब वे समझा जाता था तब वे उसे तोड़ने की भूमी का बांधती है चिर प्रचलित रूडियों और चिर संचित विश्वासों को आगात महुचाने वाली हलचलों को हम देखना सुनना नहीं चाते हम ऐसी हलचलों को अधर्म समझ कर उनके प्रती आँख मीच लेना पुचित समझते हैं किन्तो ऐसा करने से काम नहीं चलता यह हलचल और क्रांती हमें बर्बस जगजोरती है और बिना होश में लाए नहीं छोड़ती अनेक समझ्याओं की और उनकी दृष्टी इतनी पहनी है कि सहस भाव से कहीं सरल कहानी का अंत भी हमें जगजोर डालता है विराजनेतिक जीवन में ही विद्रोहिनी नहीं रही अपने पारिवारिक जीवन में भी उन्होंने अपने विद्रोह को सफलता पूर्वक उतार कर उसे सुजन का रूप दिया था सुबद्राजी के अध्येन का क्रम ऐसमय ही भंग हो जाने के कारण उन्हें विश्व विद्यले की सिक्षा तो नहीं मिल सकी पर अनुभव की पुस्तक से उन्होंने जो सीखा उसे उनकी प्रतिभा ने सर्वत्र निजी विशेष्ता दे दी है भाशा भावचंद की दृष्टी से नए जहांसी की रानी जैसे वीरगीत तता सरल स्पष्टता में मदूर प्रगीत मुक्त यथार्त वादिनी मार्मिक कहानिया आदि उनकी मौलिक प्रतिभा के ही सुजन है ऐसी प्रतिभा गभारिक जीवन को चूता छोड़ देती तो असरिकी बात होती पत्नी के अनुगामिनी अरगांगिनी आदि विशेष्ताओं को एस्वी कार कर उन्होंने भाई लक्ष्मन सिंग जी को पत्नी के रूप में ऐसा अभिन्न मित्र दिया जिसके बुद्धी और शक्ति पर निर्भर रहकर अनुगमन किया जा सके अजगर के कुंडली के समान स्त्री के बिट्थित्व को कस कर चूर चूर कर देने वाले अनेक सामाजिक बंदनों को तोड़ फैंगने में उनका जो प्रयास लगा होगा उसका मूल्यांकन आज संभव नहीं है उस समय बच्चों के लालन पालन में मनो विज्ञान को इतना मैत्कुन स्थान नहीं मिला था और प्रयास सभी मातर पिता बच्चों को शिष्टता सिखाने में स्वयम ऐस शिष्टता की सीमा तक पहुंच जाते थे सुबद्रा जी का कवी इर्दे या विधान कैसे स्विकार कर सकता था पता है उनके बच्चों को विकास का जो मुक्त वातावरन मिला उसे देखकर सब समझदार निरासा से सिर हिलाने लगे पर जिस प्रकार यह सकते है कि सुबद्रा जी ने अपने किसी बच्चे को उसकी इच्छा के विरुद्ध कुछ करने के लिए बाद्दे नहीं किया संतान के बविशे को सुख में बनाने के लिए उनके निकट कोई भी त्याग एकरनी नहीं रहा पुत्री के विवा के विशे में तो उन्हें अपने परिवार से भी संखर्ष करना पड़ा उन्होंने एक शन के लिए भी इस एस सत्य को स्विकार नहीं किया कि जाती बाद की संकेन तुला पर ही बर्की युग्यता तोली जा सकती है इतना ही नहीं जिस कन्यादान की प्रथा का सब मूख भाव से पालन करते आ रहे थे उसी के विरुद्ध उन्होंने घोशना की मैं कन्यादान नहीं करूंगी क्या मनुष्य मनुष्य को दान करने का अधिकारी है क्या विवाह के उपरांत मेरी बेटी मेरी नहीं रहेगी उस समय तक किसी ने और विशेशते किसी स्त्री ने ऐसी विचित्र और परंपरा विरुद्ध बाद नहीं कही थी देश की जिस स्वतंता के लिए उन्होंने जीवन के वासंती सपने अंगारों पर रख दिये थे उसकी प्राप्ती के उपरांत भी जब उन्हें सब और अभाव और पीड़ा दिखाई दी तब उन्होंने अपने संगर्ष कालें साथियों से भी विद्रो किया उनकी उगुरता का अंतिम परिशे तो विश्वबद्य बापू की अस्तिव सर्जन के दिन प्राप्त हुआ वे कई सो हरीजन महीलाओं के जुलूस के साथ साथ मील पैदल चलकर नर्मदा किनारे पहुंची पर अन्य संपन परिवारों की सरश्याएं मोटरों पर ही जा सकी जब अस्तिप्रवाहत के उप्रांत संयोजित सभा के गेरे में इन पैदल आने वालों को स्थान नहीं दिया गया तब सुभद्रा जी का क्षुब्द हो जाना स्वाभाविक ही था उनका क्षात्र धर्म तो किसी प्रकार के अन्याय के प्रती क्षमा सी हो नहीं सकता था जब उन हरिजनों को उनका प्राप के दिला सकी तब ही वे स्वयम सभा में सम्मेलित हुई सात्मी और पांच्मी कक्षा की विद्यार्थिनियों के सक्ष्य को सुबद्राजी के सरल स्नेह ने ऐसी अमिट लक्ष्मन रेखा से घेर का सुरक्षित रखा कि समय उस पर कोई रेखा नहीं खीच सका अपने भाई बैनों में सबसे बड़ी होने के कारण मैं अनायास ही सब की देखरे और चिंता की अधिकारिनी बन गई थी परिवार में जो मुझसे बड़े थे उन्होंने भी मुझे ब्रह्मसूत्र की मोटी पोथी में आँख गड़ाए देखकर अपनी चिंता की परिदी से बाहर समझ लिया था पर के ओल सुबद्रा पर न मेरी मोटी पोथियों का प्रभाव पड़ा न मेरी समझदारी का अपने व्यक्तिकत सम्मंदों में हम कभी कुतुहली बालभाव से मुक्त नहीं हो सके सुबद्रा के मेरे घर आने पर भक दिन तक मुझ पर रॉब जबाने लगती थी क्लास में पहुँचकर वह उनके आगमन की सूचना इतने उंचे स्वर में इस प्रकार देती कि मेरी स्थिती ही विचित्र हो जाती उस सहोध्रा विचरियव तो इनका देखे बरे आई के अकेले सुने घरमा बैठी है और इनका कितबियन से फुर्सत नहींब एमें बीए के विद्यार्थियों के सामने जब एक देहातिन बुढ़िया गुरू पर कर्तब्वे उलंगन का ऐसा आरोप लगाने लगे तो बेचारे गुरू की सारी प्रतिष्ठा किर्किरी हो सकती थी पर इस अनाचार को रोकने का कोई उपाय नहीं था सुबद्रा जी के सामने न भक्तिन को डांटना संभव था न उसके कथन के उपेक्षा करना मंगले में आकर देखती कि सुबद्रा जी रस्वई घर में या बरामदे में भानुमती का पिटरा को ले बैठी हैं और उसमें से अधुत वस्तुएं निकाल रही है छोटी छोटी पत्थर यसी से की प्यालियां मिर्च का अचार वासी पूरी पेड़े रंगिन चकला बेलन चुटीली नीली सुनहली चूडियां आदी आदी सब कुछ मेरे लिए आया है इसकर कौन विश्वास करेगा पर व भी अवसर आ जाते थे जब एक किसी कवी सम्मिलन में आते जाते प्रयाग उतर नहीं पाती थी और मुझे स्टेशन जाकर ही उनसे मिलना पड़ता था ऐसी कुछ खणों की भेंट में भी एक दिश्वी की अनेक आवरतियां होती ही रहती थी वे अपने थेले से दो चमकिली चुडियां निकाल कर हसती हुई पूछती पसंद हैं मैंने दो तुम्हारे लिए दो अपने लिए खरीदी थी तुम पहनने में तोड़ डालोगी लाओ अपना हाथ मैं पहना देती हूँ पहन लेने पर वे बच्चों के समान प्रसंद नहों उठती हम दोनों जब साथ रह आथ थी तब बात में एक मिनिट और हसी में पांस मिनिट का अनुपाथ रहता था इसी से प्राय किसी सभा समयती में जाने के पहले नहसने का निष्चा करना पड़ता था एक दूसरे की और बिनात देखे गंभीर भा उसे बैठे रहने की फितिग्या करके भी वहां पहुं स्थिति हो जाती थी उसका अनुमान सहज है अनेक कभी सम्मिलनों में हमने साथ भाग लिया था पर जिस दिन मैंने अपने न जाने का निश्चे और उसका ओचित्य उन्हें बता दिया उस दिन से अंत तक कभी उन्होंने मेरे निश्चे के विरुद्ध कोई आग रह नहीं कि आर्थिक स्थितियां उन्हें ऐसे निमंत्रन स्विकार करने के लिए विवश्च कर देती थी परन्तु मेरा प्रश्ण उर्ते ही वे कह देती थी मैं तो विवश्चा से जाती हूं पर महादेवी नहीं जाएगी नहीं जाएगी साहित्य जगत में आज जिस सीमा तक प्रक्तिगत स्पर्धा ईश्या वेश है उस सीमा में तब नहीं था या सकते है पर एक दूसे के साहित्य चलित्र सुहाव समंदी निंदा पुरान तो सब युगों में नानी की कथा के समान लोग प्रेताप पा लेता है अपने किसी भी परिशित ऐ परिशित साहित्य साथी की तृट्यों के प्रति सहिश्नों रहना और उसके गुणों के मुल्यांकन में उदार्ता से काम लेना सुभद्रा जी की निजी विशेस्ता थी अपने को बड़ा बनाने के लिए दूसरों को छोटा प्रमानित करने की दुरबलता उनम बार बात करते करते मृत्यों की चर्चा चल पड़ी थी मैंने कहा मुझे तो उस लहर की इसी मृत्यों चाहिए जो तटपत दूर तक आकर चुपचाप समुद्र में लोटकर समुद्र बन जाती है शिवद्रा बोली मेरे मन में तो मरने के बाद भी धर्ती छोड़ने की कलपना नहीं है मैं चाहती हूँ मेरी एक समाधी हो जिसके चारों और नित के मेला लगता रहे बच्चे खेलते रहें अस्त्रियां गाती रहें और कूला हल होता रहे अब बताओ तुमारी नाम धाम रहित लहर से या आनन्द अच्छा है या नहीं उस दिन जब उनके पार्थिव अफशेस को जिवेणी ने अपने शामल उजवल अंचल में समेट लिया तब नीलम फलक पर स्वेथ चंदन से बने उस चित्र की रेखाओं में बहुत वर्सों पहले देखा एक किसोर मुख मुस्कुराता जान पड़ा यहीं कहीं पर भिखर गई वह अच्छिन विजय माला सी आज़े दोस्तों इस पार्ट के कुछ महत्पून प्रिश्ण उत्रों की चर्चा कर लेते हैं महादेवी के बच्वन में कविता रष्णा माना जाता था उत्तर अपराध प्रिश्ण दो जहां बंधन है वहां उत्तर ए संतोष और क्रांती है अगला प्रिश्ण सुभद्रा ने अन्तिम बिदा किस दिन ली उत्तर वसंत पंचमी को अगला प्रिश्ण दोनों बाल सक्खियां इन कक्षाओं में पढ़ती थी उत्तर महादेवी वर्मा कक्षा पांच में और सुभद्रा कुमारी जोहान कक्षा साथ में पढ़ती थी अगला प्रिश्ण सुभद्रा के पती का क्या नाम था उत्तर लक्ष्ण सिंग अगला प्रिश्ण नारी रुद्र कब बनती है उत्तर अपने विकास कार्य में बाधा आने पर अत्वा अपने परिवार पर संकट आने पर अगला प्रिश्ण सुभद्रा जी के कव्य का प्राण क्या था उत्तर जीवन के प्रती ममता भरा विश्वास अगला प्रिश्ण क्या तुम कविता लिखती हो यह किस ने किसको पूछा उत्तर सुबद्रा ने महादेवी को अगला प्रिश्ण महादेवी ने सुबद्रा की तुलना किस्से की है उत्तर मधुमक्षिका या मधुमक्षी से अगला प्रिश्ण गणित की कारे पुस्तिका में कविता की तुकबंदियां लिखने वाला कौन था? उत्तर महादेवी वर्मा अगला प्रश्ण मैंने हसना सीखा है मैं नहीं जानती रोना पंक्तियां किसकी है? उत्तर सुबदराजी की अगला प्रश्ण क्या मनुष्य मनुष्य को दान करने का अधिकारी है इस प्रश्ण के द्वारा सुबदरा किस सामाजिक प्रथा पर प्रश्ण उठा रही है? उत्तर कन्यादान की प्रथा पर अगला प्रश्ण गांधी जी की अस्तिव सर्जन के उपरांत होने वाली सभा में सुभद्रा ने सम्मिलित होने से क्यों मना कर दिया उत्तर उस सभा में हरिजन महिलाओं को सम्मिलित नहीं होने दिया गया अगला प्रिश्ण महादेवी वर्मा और सुबद्रा कुमारी चोहान दोनों कौन से स्कूल में पड़ती थी? उत्तर क्रास्थवेट स्कूल में अगला प्रश्ण महादेवी वर्मा को किस नाम से जाना जाता है? उत्तर आधुनिक मीरा के नाम से अगला प्रश्ण महादेवी को आधुनिक मीरा क्यों कहा जाता है उत्तर विरह वेदना के गीतों के कारण तो मित्रों ये था अक्षा बारे हिंदी साहित की वितिय पुस्तक मंदाकिनी का अध्याय साथ सुबर्द्रा जिसकी लेखिका है महादेवी वर्मा आशा है आपको ये वीडियो प्रसंद आया होगा इसे लाइक करें अपने मित्रों के साथ शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब करें गंटी वाला आइकन दबा कर और पविश्व में अपलोड होने वाले सभी वीडियो के नोटिफिकेशन प्राप्त करें धन्यवाद